वहाँ आप सभी श्ट्रगलर का आपके अपने चैनल दनलिम्टेट श्ट्रगलर में बहुत-बहुत स्वागत है आज का जो हमारा डिसकुस्टिंग का टॉपिक है वो है निर्फ नेशनल इंसिटूशनल रैंकिंग फ्रेमबर्ग इससे पहले के लेक्चर्स में हमने डिसकुस किया नैक क्या होता है उसके क्या फंक्शनिंग है एबी ए क्या है एबी क्या है किस फिल्ड से बिलॉग करते हैं और क्या उनका काम है इसी की तरह इन तीनों की तरह एक और बॉड़ी है NIRF जो की 2015 में एस्टिबलिस की गई थी है MHRD के द्वारा और इसका काम था कि डिफरेंट जो कॉलेजिज हैं इनुवर्शिटीज हैं विच बिलॉग स्टो डिफरेंट कैटेग्रीज सच एज इंजिनिरिंग, लॉग, म मेतोडलोजी है और पिछला जो अभी लास्ट जो पब्लिकेशन हुआ इनका NIRF का रैंकिंग का उसमें कौन से टॉप कॉलेजिज थे उसके बारे में आज जो हम डिसकस करेंगे, एक एजामिलेशन पॉइन पॉन्ट आफ विउ से यहां से एक कॉशिन आने की संभाबना र चैनल, The Unlimited Struggler को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन हिट कर लें ताकि आपको हर आने वाले लेटेश वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और हमारा फेस्बुक और इंस्टाग्राम पेज है The Unlimited Struggler के नाम से उसको लाइक करें और फॉलो करें National Institutional Ranking Framework जो है MHRD ने Establish किया था 29th September 2015 को और इसका काम था कि एक methodology होगी एक outline होगी एक framework होगा मतलब कुछ एक parameters होगे उन parameters के हिसाब से across the country पूरे इंडिया के different colleges और जो different universities हैं उनसे data लिया जाएगा बट वो willingly होगा जो इसमें ranking में जो है participate करना चाहते हैं उनका और उनकी एक ranking जो है वो publish की जाएगी कि वो different parameters पे कौन-कौन से rank पे जो है वो इस time कौन-कौन से rank पे वो हैं या क्या उनकी ranking है यह framework जो है एक establish किया गया था 2015 में 2016 में से इसने अपनी functioning स्टार्ट की थी और आप पांच इसके जो है वो major parameters हैं पांच parameters पे जो है NIRF जो है काम दूसरा research and professional practices, तीसरा graduation outcome, चौथा outreach and inclusivity और पांच वा जो इसका parameter है peer perception, academic, peer and employers तो इन parameters पे जो है वो NIRF जो है वो काम करता है question कई वार यह ऐसा भी आ सकता है कि कितने parameter है NIRF के ranking के अब discuss करते हैं कि इसका academic calendar क्या है academic calendar के अगर हम बात करता है कि इसका जो framework है parameter है क्या हम साल करेंगे उसका जो पिछले साल के हम बात कर रहे हैं जैसे 2019 की ranking जो publish हुई आपको मैं बता दूँ 2020 की ranking अभी आई नहीं है due to COVID-19 जो है वो pending है April में ranking आती थी लेकिन वो अभी pending है नहीं आई है लेकिन 2019 की जो ranking आई है उसके लिए 2018 से जो थी वो process start हो चुकी थी तो September 15 2018 तक framework जो है वो establish किया गया final कर दिया गया इसके बाद registration हुई September और October में उसके बाद data capturing और system इनका काम हुआ October और December 2018 में उसके बाद data publication हु हुआ February 2019 में इसके अलावा फिर बाद में feedback लिया गया 15 February 2019 तक और data verification and correction का काम January और March के महीने तक चलता है January से March तक फिर perception data analysis and peer perception survey February से March के बीच में होता है और हुआ 2018 में इसके बाद publication किया जाता है announcement की जाती है ranking की 8 April 2019 तक हुई थी इस साल का भी COVID-19 के चलते जो अब वो स्थाग पाकित है काम वो भी आएगा जब इनकी report आती है उसमें जो है वो पूरा data इनोंने बताया होता है कि कब हमने क्या किया यह dates जो है वो बैरी करती रहती है लेकिन अप्रॉक्सिमेट इन ही dates के आसपास पास पूरी methodology इनकी workout करती है यह जो मैंने snapshot लगाए है यह मैंने snapshot official जो report है उसको download किया फर्दर मैं इसमें link डाल दूँगा इस report का भी और official site का भी आप वहां से जाकर के cross check कर सकते हैं अब बात करते हैं categories की जो different institutions हैं उनको categorize किया गया है 9 categories में सबसे पहले एक तो overall rating होती है दूसरी universities की अलग ranking होती है फिर तीसरा engineering की ranking अलग से होती है different colleges की ranking अलग से management institution की अलग से pharma की अलग से law universities की अलग से architecture की अलग से और medical की अलग से ये 9 जो है वो category है grading की ranking की जिसमें different parameter जो मैंने आपको पहले पांच parameter बताए उनके हिसाब से जो है वो grading होती है बात करने अगर overall की अब देखिए आपको जो question बनता है वो या तो overall इन में से ही किसी एक category में से पूछा जाएगा कि engineering में top college कौन था NIRF 2019 की ranking के हिसाब से या 20 वाली release हो जाती है और उससे question आता है तो 20 की ranking के हिसाब से अब बताएए तो आपको इस तरह से question आएगा या second वाला भी पूछा जा सकता है first or second ये mystery रहती है कि कुछ भी पूछा जा सकता है तो आपको first or second जो है वो याद रखने है अगर 2019 की ranking की बा इसकी first ranking थी इसकी overall के हिसाब से दूसरे नमर पे Indian Institute of Science बैंगलूरू था IIS बैंगलूरू जो है इसकी ranking जो है एक दो एक दो ही रहती है overall के बात करें या इस तरह से मतलब दूसरे इसके courses के बात करें तो ये one of the top college और top बोल सकते हैं इसको माचारडी funded institution है ये तो overall के हिसाब स पहली ranking थी Indian Institute of Technology Madras की और आपको अभी ध्यान भी होगा कि Madras इसलिए अभी थोड़ा चर्चा में था IIT Madras इन्होंने जो था वो COVID-19 के उपर आपना एक research published की थी जिसमें इन्होंने बताया था तो किस तरह से जो है वो different lockdown period से इंडिया को जो है क्या impact होंगे और किस तरह से जो universities की बात करें तो top 100 universities में सबसे पहला मैंने top 10 ही include किया है सब जगा सबसे पहला number one था Indian Institute of Science बेंगलूरू यह universities में था और overall में IIS बेंगलूरू जो था वो second number पे था अगर engineering college और institutions की बात करें तो IIT Madras चेनाई यह number one rank पे था और यह overall में भी number one रैंक पे था management में बात करें तो Indian Institute of Management IIM बेंगलूरू जो था वो first rank पे है 2019 की rank में first इस पे नंबर पे था NIRF की ranking के हिसाब से IIM बेंगलूरूरू एहमाम एहमदाबाद second rank पे था pharmacy में बात करें तो जामिया हमदर्द New Delhi यह जो institution है first ranking पे है पंजाब इनवर्सिटी चंडिगर second ranking पे था 2019 के हिसाब से और top 100 colleges की बात करें तो Miranda House Miranda House one of the famous college है पिछली बार भी number one पे था इस बार भी जो है वो number one पे है यह और अगर बात करें medicals की तो All India Institute of Medical Science जो है AIMS जो है New Delhi वो first rank पे है 2019 की ranking के हिसाब से और law colleges and universities की बात करें तो National Law School of Indian University बैंगलूरू जो है करनाटका गा वो first ranking पे है आर्चिटेक्चर में बात करें तो Indian Institute of Technology खडगपूर one of the famous college है यह one of the famous institution है first rank पे है 2019 के हिसाब से और अगर बात करें जो इनके different categories है different institutions की उसकी website जो है आपको यहां दी गई है उन पे आप login करके different ranking देख सकते हैं इसके अलाव अगर आपको ranking cross verify करनी है तो आप NIRF की site पे visit करें वहां से आपको detailed report भी मिल जाएगी हलांकि इसका link मैं डालूँगा नीचे वहां से आप download कर सकते हैं तो आपको first और second जो है वो याद रखने हैं यह वीडियो में इतना ही था thanks for listening thanks for watching hope आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया है तो आप like जरूर करें comment जरूर करें feedback के लिए subscribe करें और share करें अगर आपकी कोई soft copy या hard copy चाहिए handwritten notes की आपको अभी लेवल करवा दी जाएगी बिल्कुल genuine prices पे आप कभी भी संपर कर सकते हैं thank you thanks a lot